Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, राजस्थान स्टेट के choice filling स्टार्ट हो चुके हैं। मैं आपको यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताऊँगा कि किस प्रकार से आपने चॉइस फिल करनी है। आपने इसमें चॉइस फिल करते समय कोई भी मिस्टेक नहीं करनी है। तो आप जैसे ही राजस्थान की वेबसाइट पर जाएँगे, जहाँ पर आपने registration किया था पार्ट वन और पार्ट टू का, तो उस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे, आपने यहाँ पर चॉइस फिल का ऑप्शन मिलेगा नीचे नीचे। चॉइस फिल के ऑप्शन पर आपने क्लिक करना है। तो जैसे ही क्लिक करेंगे, यहाँ पर registration आईडी, पासवर्ड और लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा। आपने registration करते समय जो registration आईडी आपको मिला था, आरएम करके registration आईडी मिला था, वो यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद में पासवर्ड जो आपने चूज किया था वो पासवर्ड फिल करना है, लॉगिन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। registration आईडी लिखा होगा, course से लिखा होगा, यहाँ पर नेम लिखा होगा, डोमिसाइल लिखा होगा, इसके बाद में कैटेगरी लिखा होगा, इससे नीचे टेन प्लस टू की परसेंटेज लिखी होगी। और इसके बाद में हमने course अप्लाई के लिए यहाँ सेलेक्ट करना है mbbs या bds बोथ जो आपने registration करते समय सेलेक्ट किया था वो आपने यहाँ पर सेलेक्ट करना है। इसके बाद में चॉइस फिलिंग ऑप्शन पर आप जैसे ही इसके ड्रॉप डाउन पर सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे। यहाँ पर आपको ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर आप government कॉलेज के लिए अप्लाई करेंगे, government कॉलेज के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो इसमें तीन ऑप्शन दिए गए हैं। सबसे पहले government college, government society college, ये भी government कॉलेज ही हैं, लेकिन ये जो नए कॉलेज हैं डूंगरपुर, पाली, भीलवाड़ा, ये कॉलेज। इसके बाद में आगे दिया है इसमें, वो दिया है R U H S C M S. तो अगर आपने government के लिए अप्लाई करना है तो सबसे ऊपर वाला ऑप्शन आपने क्लिक करना है। तो जब आप ये ऑप्शन क्लिक करेंगे तो आपकी registration की जो fees रहेगी इस counseling के लिए, जो सिक्योरिटी अमाउंट रहेगा जो वापस आएगा, वो ओबीसी जनरल को छोड़ करके, जनरल ईडब्ल्यूएस को छोड़ करके बाकी सभी कैटेगरी के लिए 5000 रहेगा और जनरल ईडब्ल्यूएस के लिए टेन थाउजेंड रुपीज रहेगा। अब इसमें हम बात करें कि यहाँ जो सेलेक्ट पर क्लिक करते हैं तो दूसरा ऑप्शन आता है private only, only private colleges. इसका मतलब है कि आप अगर private कॉलेज के लिए ही अप्लाई करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक कर सकते हैं। सिक्योरिटी मनी इसके लिए एक लाख रुपए आपको डिपॉजिट करनी पड़ेगी अभी। तीसरा जो ऑप्शन है ये दोनों ऑप्शन को मिला करके है। तीसरा ऑप्शन इन दोनों को मिला करके है, यानी कि आप government में भी अप्लाई करना चाहते हैं और private कॉलेज के लिए भी अप्लाई करना चाहते हैं तो उस कंडीशन में आपको एक लाख रुपए यहाँ डिपॉजिट करने होंगे सिक्योरिटी fees. तो यहाँ सेलेक्ट ऑप्शन में जो तीन ऑप्शन आते हैं, अगर आप government के लिए ही कर रहे हैं तो सबसे ऊपर वाला ऑप्शन आपने क्लिक करना है। उसमें सारी government कॉलेजेज आ गई, पुरानी और नई government कॉलेज सभी आ जाएँगी उसमें।
अभी यहाँ पर स्टूडेंट का ज्यादातर डाउट ये रहता है कि जिसने payment seat लेनी है government कॉलेज में, जिसने payment seat लेनी है उसको मैनेजमेंट seat कहा गया है इस बार, वो लेनी है तो कौन सा ऑप्शन सेलेक्ट करना है। तो उस कंडीशन में भी सबसे ऊपर वाला ही ऑप्शन सेलेक्ट करना है, क्योंकि government कॉलेज के लिए सबसे ऊपर वाला ऑप्शन ही है। उसके बाद अगर government और private लेने हैं तो सबसे नीचे वाला ऑप्शन क्लिक करना है, और अगर ओनली private करना है तो मिडिल वाला करना है। तो इसमें आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना। अगर आप government पुरानी कॉलेज और नई कॉलेज payment seat government में लेना चाहते हैं तो ऊपर वाला ऑप्शन आपने क्लिक करना है। उसके बाद में नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। आपकी सारी परसेंटेज वगैरह लिखी होंगी, उसमें टेन प्लस टू की परसेंटेज लिखी होगी। उसके बाद में course लिखा होगा जिसने अप्लाई किया है, और इसके बाद में कौन से कोटा के लिए किया है आपने, कौन से कॉलेज के लिए किया है, और यहाँ fees लिखी होगी। सेव डिटेल पर क्लिक करना है आपने। इसके बाद में जैसे ही सेव डिटेल पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको दो इसमें I agree के वो आते हैं, ऑप्शन आते हैं इसमें कि मैंने ये ऑप्शन पढ़ लिए हैं इस प्रकार के, तो इन दोनों चेक बॉक्स पर टिक कर देना है और प्रोसीड टू पे पर करना है। यहाँ पर आपको registration fees पे करनी है, तो registration fees पे करने के लिए क्लिक टू प्रोसीड पर क्लिक करना है। और यहाँ पर आप सभी ऑप्शन से, कौन से ऑप्शन से आप करना चाहते हैं, H D F C bank से करना, क्रेडिट कार्ड से करना चाहते हैं, इसमें नीचे यूपीआई का ऑप्शन भी है, इसमें आप गूगल पे, फोन पे, पेटीएम इनसे भी कर सकते हैं, नीचे वाला ऑप्शन सेलेक्ट करके। अब बात करें इसमें जैसे ही आपका payment हो जाएगा तो इस प्रकार का इंटरफेस आएगा, पूरी डिटेल लिखी आएगी कि आपका payment सक्सेसफुली हो गया है, payment की डिटेल लिखी आएगी। नेक्स्ट पर आपने क्लिक करना है, तो जैसे ही नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे यहाँ पर व्यू fees डिटेल्स आएगी, इस पर क्लिक here to view पर आपको क्लिक करना है। फिर नीचे एक चेक बॉक्स का ऑप्शन है I have downloaded का क्लिक करना है और फिर गो टू choice filling पर क्लिक करना है। जब तक आप click here to view fee detail of colleges पर क्लिक नहीं करेंगे तब तक ये हाईलाइट नहीं होगा चेक बॉक्स। तो पहले आप click here to view fee detail of colleges पर क्लिक कर दें, उसके बाद में कॉलेज की fees आ जाएगी और नीचे ये बटन हाईलाइट हो जाएगा। चेक बॉक्स पर क्लिक करने के बाद में गो टू choice filling पर क्लिक करना है आपने। तो जैसे ही क्लिक करेंगे आपके पास में ये पहले fees दिखाई दे देगा और क्लिक करेंगे तो इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपके पास में पूरी कॉलेजेज मिल जाएंगी। ये इस प्रकार का इंटरफेस choice filling का इंटरफेस है। इसमें सबसे पहले course पर क्लिक करेंगे तो सेलेक्ट जो आपने mbbs bds किया था वो यहाँ पर आ जाएगा। जो आपने पहले अगर mbbs ओनली किया है तो mbbs ही दिखाएगा, इसमें bds नहीं दिखाएगा। इस पर आपने क्लिक करना है। उसके बाद में कॉलेजेज हैं इसमें, तो कॉलेज पर क्लिक करना है और जो कॉलेज आपने फिल करनी है उस पर सेलेक्ट करके ऐड चॉइसेज पर क्लिक कर देना है, जो आगे ऑप्शन है। तो ऐड चॉइसेज पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके पास में ये कॉलेज जो आपने फिल की है वो कॉलेज ऊपर दिखाई दे देगा। तो इस प्रकार से आप यहाँ कॉलेज सेलेक्ट करते जाएंगे और ऐड चॉइसेज पर क्लिक करते जाएंगे तो आगे आगे कॉलेज आती जाएंगी। डिलीट पे क्लिक करके हम डिलीट भी कर सकते हैं और चॉइस इंटरचेंज भी कर सकते हैं लेफ्ट साइड में, और रीसेट ऑल चॉइसेज भी कर सकते हैं और सेव चॉइस भी आपने साथ साथ सेव करना है। तो आपकी सारी चॉइस फिल होने के बाद अभी चॉइस किस ऑर्डर में फिल करना है ये मैंने state quota की बुक में राजस्थान के पेज पर दे रखा है फर्स्ट में ही, तो आप वहां से वो चॉइस ऑर्डर देख करके उस प्रकार से आप फिल कर सकते हैं कॉलेज कौन से चॉइस में आपने कॉलेज फिल करनी है। तो इस प्रकार से आप चॉइस फिल कर सकते हैं। उसमें fees की जानकारी भी है, सॉरी fees की तो नहीं है लेकिन उसमें प्रीवियस ईयर की कट ऑफ की जानकारी भी है, तो आप उस बुक से state quota रैंक भी देख सकते हैं। तो इसके बाद में हम आगे देखते हैं, इसमें सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे आपकी सारी चॉइसें फिल होने के बाद में। तो जैसे ही सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे यहाँ पर I accept का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद में ये हमारा एडिट सक्सेसफुली हो गया है चॉइसेस फील्ड। इसमें अगर हम एडिट करना चाहें तो एडिट चॉइसेस पर क्लिक कर देंगे। ये ऑप्शन आपको तब तक मिलेगा जब तक ये आपकी चॉइस फिल की लास्ट डेट है ट्वेंटी, इसमें ट्वेंटी एट तक, ट्वेंटी एट तक ये ऑप्शन मिलेगा एडिट चॉइसेस का, यानी कि ट्वेंटी एट तक आप कभी भी इसको एडिट कर सकते हैं। तो एडिट चॉइस पर क्लिक करेंगे, वापस उसी चॉइसेस के पेज पर आ जाएंगे और फिर आपने I accept पर क्लिक करना है और फिर आपका सक्सेसफुली हो जाएगा। आप कितनी बार भी चॉइसें इसमें एडिट कर सकते हैं। ये एडिट ऑप्शन आपको मिलेगा ही बाद में भी। तो ये एक जानकारी थी राजस्थान की चॉइस फिल कैसे करें। बाकी नेक्स्ट जानकारी के लिए आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद।